नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं big news Banka की बड़ी खबरों की बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। Dhoraiya प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत गौरा ताहिरपुर पंचायत स्थित चपरी गांव में अनुसूचित जाति जनजाति बालिका छात्रावास का निर्माण कार्य चल रहा था। इसी बीच अतिक्रमण हटाने को लेकर मंगलवार को पुलिस प्रशासन के सामने दो पक्ष आपस में भिड़ गए। दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई। बताया जाता है कि एक पक्ष द्वारा दूसरे पक्ष की महिला और पुरुष को लाठी डंडे से जमकर पीटा गया, जिस कारण करीब दर्जनों लोगों से अधिक संख्या में महिला पुरुष जख्मी हो गए। वहीं दूसरी पक्ष के भी आधा दर्जन लोग जख्मी हो गए हैं। स्थिति काफी तनावपूर्ण रहने के कारण पुलिस बल भारी संख्या में गांव में कैंप करती रही। अतिक्रमण हटाने पहुंचे सीओ हंसनाथ तिवारी, थानाध्यक्ष महेश्वर प्रसाद राय व मौके पर पहुंचे जीप सदस्य रफीक आलम के द्वारा काफी मशक्कत कर दोनों को अलग अलग हटाया गया। बाद में सूचना पर एसडीओ मनोज कुमार चौधरी व डीएसपी संजय कुमार व सर्किल इंस्पेक्टर राजेश कुमार अपने दल बल के साथ मोर्चा को संभाला। इसके अलावा धनकुंड थाना, नवादा थाना, panjwara थाना की पुलिस भी मौके पर पहुंचकर स्थिति को नियंत्रित करने का प्रयास कर रही थी। दोनों पक्षों के बीच हुई हिंसक झड़प में एक पक्ष के मोहम्मद फैयाज, मोहम्मद नईम, मोहम्मद गनौरी, मोहम्मद इसराफिल, मोहम्मद इनामुल, मीना शाह, खुशबुदा अफरोजा समेत करीब एक दर्जन भर लोग जख्मी हो गए। वह दूसरे पक्ष के बद्री पासवान, पप्पू रंजीत, बमबम विक्रम समेत आधा दर्जन जख्मी हो गए हैं। किसी का सर फट गया तो किसी का हाथ पैर जख्मी हो गया है। Dhoraiya अंचलाधिकारी हंसनाथ तिवारी व Dhoraiya बीडीओ अभिनव भारती ने बताया कि पिछले महीने बालिका छात्रावास अतिक्रमण को हटाया गया था, लेकिन इसके बावजूद दोबारा अतिक्रमणकारी ने कब्जा कर लिया, जिसको लेकर मंगलवार की सुबह पुलिस प्रशासन के साथ चपरी गांव पहुंचे थे। निर्माणहीन आवासीय बालिका छात्रावास विद्यालय के दोनों तरफ सरकारी जमीन है, जिस पर दोनों पक्ष के लोग कब्जा जमाए हुए थे। एक पक्ष के अतिक्रमण हटाने के बाद दूसरी तरफ अवस्थित सरकारी जमीन पर ही हटाए गए अतिक्रमणकारी को कुछ जमीन देने की सामाजिक सहमति भी बन गई थी। समझौता होने के बाद वापस लौट रहे एक पक्ष का कहना है कि दूसरे पक्ष के महिला व पुरुष ने उस पर जानलेवा हमला कर दिया, जिससे स्थिति काफी विस्फोटक हो गई। समाचार लिखे जाने तक एसडीओ समेत पुलिस प्रशासन के अधिकारी गांव में कैंप किए हुए हैं। फिलहाल गांव में स्थिति काफी तनावपूर्ण बनी हुई है। देर रात तक प्रशासनिक अधिकारी गांव में डटे हुए हैं। शांतिपूर्ण माहौल बनाने का प्रयास किया जा रहा है। बाइक सवार युवकों की भैंस से टक्कर होने के बाद दो युवक गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे, जिनका इलाज भागलपुर में चल रहा था। अब दोनों की मौत हो चुकी है। घटना banka जिले के Dhoraiya थाना स्थित जयपुर मोड़ की है। बताया जा रहा है कि बीती देर शाम दोनों युवक शिवम और सावन कुमार एक ही बाइक से भागलपुर Dhoraiya लौट रहे थे। इसी बीच थाना क्षेत्र के जयपुर मोड़ के पास बाइक की सड़क से गुजर रही भैंस से सीधी भिड़ंत हो गई।
जिसमें दोनों युवक गंभीर रूप से जख्मी होने के बाद इलाज के लिए देर रात को भागलपुर भेज दिया गया था। भागलपुर से शव आने के बाद दोनों परिवार में कोहराम मचा हुआ है। परिजन दहाड़ मारकर रोते दिख रहे हैं। वहीं लोगों की भीड़ भी परिजनों को संतावना देती दिख रही है। मृतक युवक शिवम कुमार Dhoraiya के कचराती गांव का रहने वाला है, तो दूसरा मृतक सावन कुमार थाना क्षेत्र के भगलपुरा का है। दो बाइक के बीच सीधी टक्कर में तीन युवकों की दर्दनाक मौत हो गई है। घटना खेसर थाना के रामसरैया मोड़ के पास की है। बताया जा रहा है कि दो युवक राहुल तांती और शिवन तांती, जो खेसर के टेंगपंजा के रहने वाले हैं, भोज खाने के लिए खेसर जा रहे थे। उसी बीच तेज बारिश होने के चलते दूसरी ओर से बादशाह नामक युवक कुछ सामान लेने के लिए खेसर जा रहा था। इसी बीच दोनों तेज रफ्तार की बाइक में टक्कर हो गई। तीनों युवक की जल्दबाजी में banka सदर अस्पताल लाया गया, जहां तीनों की मौत हो चुकी थी। तीनों युवकों की मौत के बाद परिजनों में कोहराम मचा हुआ है। परिजन सदर अस्पताल परिसर में दहाड़ मारकर रो रहे थे। मृतक राहुल के भाई प्रदीप तांती का कहना है कि मेरा भाई अपने दोस्त शिवन के साथ भोज खाने के लिए जा रहा था, इसी बीच टक्कर होने से मौत होना बता रहे हैं। वहीं तीसरा युवक जिसका नाम बादशाह है, जो भीतिया का रहने वाला है, जो अपने अपाची गाड़ी से खेसर कुछ सामान लाने के लिए जा रहा था, इसी बीच बाइक टक्कर होने की घटना बता रहे हैं। फिलहाल पुलिस मामले को लेकर सदर अस्पताल पहुंचकर मामले की जांच करते हुए बयान दर्ज कर रही है।
बगल के एक भाई लगेगा भाई लगेगा वो बोला चल साथ में भोज खा के तो मेरा भाई भी तैयार हो गया।
हाँ हाँ हाँ
तैयार होके रमसरिया के मोड़ के पुल के पास वापस जा रहा था।
हाँ
उस समय बारिश आ रहा था।
हाँ
बारिश आने के बाद मेरा भाई सब रिटर्न आ रहा था और खेसर से एक अपाची गाड़ी जा रहा था भितिया से, भितिया वाला था वो वो भी पूरा स्पीड था।
हम्म हम्म।
अपाची गाड़ी आ रही, मेरा भाई का पता ही दोनों गाड़ी में टक्कर हो गया उस जगह पे।
तो कै आदमी की मौत हुई है?
दो आदमी का मौत हुआ है, एक मेरा भाई का मौत हुआ है, एक मेरा बड़का बाबू लगेगा वो मौत हुआ है।
और
तीन आदमी की मौत हुई है।
अच्छा क्या क्या नाम है मालूम है आपको?
दो का तो नाम हमको मालूम नहीं तो बतेबे किया और जो सो एक बादशाह है वो हमारे ही भतीजा लगते हैं।
हाँ हाँ। अच्छा जो भीतिया के हैं।
जी हाँ।
बिहार के banka में उत्पाद विभाग की टीम को स्पेशल ड्राइव में बड़ी सफलता हाथ लगी है। उत्पाद विभाग ने एक ट्रक से 500 कार्टन से अधिक शराब बरामद की है। शराब ट्रक में सीमेंट की बोरी के नीचे छिपाकर लाई जा रही थी। विभाग की टीम ने चालक और उसके उपचालक को गिरफ्तार कर लिया है। मामला आदिवासी टिमली Bounsi थाना क्षेत्र के भलजोर चेक पोस्ट का है। उत्पाद अधीक्षक अरुण कुमार मिश्रा ने जानकारी देते हुए बताया, मद्य निषेध विभाग के अपर मुख्य सचिव चेतन प्रसाद के निर्देश पर रात दो बजे से सुबह नौ बजे तक उत्पाद विभाग की टीम के द्वारा स्पेशल ड्राइव चलाया गया। इसी स्पेशल ड्राइव के तहत भलजोर चेक पोस्ट पर उत्पाद विभाग की टीम ने प्रभात कुमार झा के नेतृत्व में ट्रक को जब्त किया। झारखंड के देवघर और गिरिडीह के बीच में ट्रक चालक को ट्रक में शराब लोड कर हैंड ओवर किया गया था, जिसे सुपौल में किसी रुपेश कुमार को डिलीवरी दिया जाना था। ट्रक हरियाणा नंबर का है और यह किसी अशोक चंदाना नामक व्यक्ति का है। चालक और उपचालक दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। जब्त शराब की अनुमानित कीमत 30 से 35 लाख के आसपास है। उत्पाद अधीक्षक अरुण कुमार मिश्रा ने जानकारी देते हुए बताया कि ट्रक चालक की पहचान सुपौल जिले के छातापुर के रहने वाले मोहम्मद अकरम के रूप में हुई है, जबकि उपचालक की पहचान सहरसा जिले के मोहम्मद इशाक के रूप में हुई है।
दोनों के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर जेल भेजने की कार्रवाई की जा रही है। वाहन मालिक शराब कारोबारी का भी पता लगाया जा रहा है। Bounsi थाने में बरामद शराब को लेकर प्राथमिकी दर्ज की गई है। तो अब तक के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।